In this video how to install front suspension in any cycle at the home without any mechanic. So let get started.
यह है मेगा ब्रॉडकास्टिंग यूट्यूब नेटवर्क और आप देख रहे हैं VIJAY TECH IDEAS channel, totally latest and different videos.
Cycle में suspension लगाने के लिए पहले हम इस नट को खोल लेंगे जो हमारे हैंडल के टॉप में होता है, और ये नट किसी किसी साइकिल में नॉर्मल नट होता है और किसी किसी साइकिल में एलेंकी वाला होता है। तो ये देख लीजिए, ये खुल गया पूरी तरह से। इसको खुल जाने के बाद अब हम डिस्क ब्रेक के वायर को निकालेंगे, यानी डिस्क ब्रेक के नट को खोल लेंगे, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। क्योंकि जब हम suspension चेंज करते हैं तो हमें पूरी तरह से ब्रेक और सारे पार्ट्स को अलग करना होता है, तो इसलिए हम एक एक करके सारे पार्ट्स को अलग करेंगे। साथियों, साइकिल से जुड़ी जानकारी के लिए मेरी कई सारी वीडियोज़ हैं जो कि आपको इस चैनल पर मिल जाएंगी। आपको डिस्क्रिप्शन में बाइस्किल हेल्प के नाम से एक प्लेलिस्ट मिलेगा, आप उस पर टाइप करके मेरी सारी वीडियोज़ को देख सकते हैं। तो ये देख लीजिए, अब हम इस हैंडल को यहाँ से रिमूव करेंगे, यहाँ से निकाल लेंगे, जैसे कि आप देख पा रहे हैं। ये देख लीजिए, मैंने इस हैंडल को यहाँ से निकाल लिया है। उसके बाद अब इस नट बोल्ट को हम खोल लेंगे। तो यहाँ पर इस नट को खोलने के लिए मेरे पास टूल्स नहीं थे, तो इसलिए मैंने इस प्लायर का सहारा लिया, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। अब हम इसको यहाँ से खोल लेंगे। पहले हम ये जो दोनों नट है तो ऊपर वाले नट को पहले खोलेंगे, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। उसके बाद नीचे वाले नट को खोलेंगे और ये देख लीजिए, जो इसमें बाल लगा होता है जिसे हम छर्रा कहते हैं, वो निकलने लगा। अब इस छर्रे को हम निकाल लेंगे, ये देख लीजिए, और इसको किसी अच्छी जगह पर रख लेंगे ताकि ये गायब ना होने पाए। इसे खुल जाने के बाद अब हम पुराने वाले suspension को बाहर निकाल लेंगे। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, हम इस तरह से इसको बाहर निकाल लेंगे और हमने अपनी साइकिल को लिटा दिया है ताकि जो है ये suspension आसानी से निकल जाए। तो देख लीजिए, ये इस तरह से बाहर निकल जाएगा और इस बाल्स को भी हम अच्छी तरह से साफ़ करके रख लेंगे। और इस suspension को निकाल लेने के बाद हम इस छल्ले को बाहर निकाल लेंगे जो कि हमारे पुराने suspension में लगा होता है। तो ये देख लीजिए, मैं इसको हथौड़े की मदद से बाहर निकाल ले रहा हूँ। दोस्तों, ये सब काम आप स्वयं कर सकते हो बिना किसी मिस्त्री के। तो ये देख लीजिए, इसको मैंने बाहर निकाल लिया है। अब इसे हम कपड़े से साफ़ कर लेंगे।
तो ये देख लीजिए, मैंने छर्रे को और इन सारे पार्ट्स को साफ़ कर लिया है अच्छी तरह से, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। इसके बाद हम इस छल्ले को अपने नए वाले suspension में इंस्टॉल करेंगे। ये देख लीजिए, हमारा नया वाला suspension है। इसका मॉडिफिकेशन वीडियो आपको इस चैनल पर मिल जाएगा। तो ये देख लीजिए, हम इस छल्ले को जो हम पुराने वाले suspension में से निकाले थे, इसको इसमें इस तरह से इंस्टॉल करेंगे। ये देख लीजिए, छल्ले को इंस्टॉल हो जाने के बाद हम हैंडल वाले हिस्से में जो कटोरी लगा होता है उसमें ग्रीस लगा लेंगे। ये देख लीजिए, इस तरह से हम ऊपर और नीचे दोनों तरफ ग्रीस को अच्छी तरह से लगा लेंगे और इसमें जो है हमारा छर्रा लगता है। ग्रीस लगाने के बाद हम इस बॉल्स को इसमें अच्छी तरह से लगा लेंगे। तो ये देख लीजिए, और इसमें चौवालीस बॉल्स लगते हैं दोनों तरफ मिला करके। ये देख लीजिए, इस तरह से हमने दोनों तरफ अपने बॉल्स को लगा लिया है। इसको लगाने के बाद इस छल्ले में भी ग्रीस लगाकर इसको इसके अंदर इंसर्ट करेंगे। तो ये देख लीजिए, इस तरह से हम अपने suspension को इस साइकिल में लगाएंगे, जैसा कि आप इस वीडियो में देख पा रहे हैं। ये देख लीजिए, इस तरह से जो है हम इस साइकिल में इस suspension को इंस्टॉल करेंगे। suspension को लगा लेने के बाद हम यहाँ पर हल्का सा ग्रीस लगाएंगे, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। ग्रीस लगाने से हमारे suspension का जो हिस्सा होता है उसमें जंग नहीं लगता। तो ये देख लीजिए, इसको लगाने के बाद हम इस नट बोल्ट को इस पर टाइट कर देंगे। साथियों, अगर ये वीडियो आपको पसंद आ रही है तो प्लीज़ इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए और अपने साथियों में भी इस वीडियो को शेयर कीजिए। और अगर आपने अभी तक मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में मैंने बेल बटन को दबाकर ऑल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लीजिए, ताकि मैं जैसे ही अपनी अगली वीडियो को अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए और आप उसको भी देख पाएँ। तो ये देख लीजिए, इसको इस तरह से हम टाइट कर लेंगे, अच्छी तरह से टाइट करेंगे और डग को देखते रहेंगे हिला हिला कर कि हमारे हैंडल में हल्का सा भी डग ना रहने पाए, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। इस तो इस तरह से इस नट को टाइट कर लेने के बाद हम अच्छी तरह से अपने suspension को हिलाकर देख लेंगे। उसके बाद अपने दूसरे ऊपर वाले नट को टाइट करेंगे, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। इस नट को हम अच्छी तरह से टाइट कर लेंगे। तो ये देख लीजिए, मैं इसको फटाफट टाइट कर ले रहा हूँ। इसको हाथ से टाइट कर लेने के बाद आप इसको इसके रिंच से टाइट कर लीजिए। मेरे पास रिंच नहीं है इसलिए मैं प्लायर का इस्तेमाल कर रहा हूँ। अब इसके बाद हम अपने साइकिल को खड़ी कर लेंगे और खड़ी कर लेने के बाद हम अपने हैंडल को इसमें लगा लेंगे। ये देख लीजिए, इस तरह से हम अपने हैंडल को इसमें इंस्टॉल कर लेंगे।
और इसमें अच्छी तरह से इंस्टॉल हो जाने के बाद हम अपने इस बोल्ट को टाइट कर लेंगे। ये देख लीजिए, इस तरह से टाइट करने के बाद हम बाकी हिस्से को भी लगा लेंगे, जैसा कि मडगार्ड हुआ, अपना व्हील हुआ, सब कुछ इसमें लगा लेंगे। तो साथियों, इस तरह से हम अपने साइकिल में suspension को इंस्टॉल करते हैं। तो आज की ये वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। आज की वीडियो में बस इतना ही। बहुत जल्द मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए नमस्कार साथियों, आपका दिन शुभ हो।